दोस्तों सीरीज को आगे बढ़ाती हुए जो हम लोग का सीरीज चल रहा था बोर्ड एकजाम दो हजार पचीस वाला तो हिस्टरी में आज का जो सब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा डांडी मार्च ठीक है तो डांडी यात्रा से आप क्या समझते हैं समचीब में लिखना है ठ एक बार अगर आप लोग ने समझ लिया तो आप लोग आराम से लिख सकेंगे इसकी गैरेंटी है ठीक है तो मैं बता दूं कि यह जो डांडी मार्च टॉपिक है यह आप लोगों का चैप्टर सेकेंड भारत में राष्टेवाद से है ठीक है तो सबसे पहले डांडी अंग्रेजों ने लगभग 200 साल तक सासन किया ठीक ना यानि यह माल लो इंडिया इंडिया में 200 साल तक अंग्रेजों ने सासन किया और इस दोरान अंग्रेजों ने बहुत तरह का हम लोगों से टेक्स लिया ठीक ना और उनमें से बहुत सारे टेक्स थे संपत्ती टेक्स मतलब बगेरा बगेरा टेक्स था ठीक ना और इसी परकार का एक टेक्स था नमक का टेक्स यानि आप अगर जो नमक भी खाते हैं न तो उसके लिए भी ब्रिटिस सरकार भरतियों से टेक्स लेता था ठीक ना तो ये जो टेक्स था ये साधारन जनता मतलब दे नहीं पाता था यानि जो साधरन थे उन जिनके पास पैसान नहीं था और लोग नमक भी नहीं खापाते थे तो गांधी जी ने ये जो कानून था इस कानून बेवस्था का धजियां मतलब उड़ाने के लिए एक योजना बनाया और इस योजना के अंतरगत क्या किया उन्होंने सोचा कि ये जो अंग्रेज नमक का मोनोपोली कर रहा है नमक में बहुत बढ़ा करके टेक्स ले रहे हैं तो क्यों न हम लोग खुद नमक बनाएं और अंग्रेजों को उसकी ओकाद दिखाएं ठीक न तो इसके लिए महात्मा गांधी ने क्या किया जितने भी सोतनतरता सेनानी थे साथ भारतियों से अपील किया कि वो मिलकर उनका साथ दे और पैदल चर करके साबरमती आसरम यानि जहां पर गुजरात में वो रहते थे उहां से चल करके डांडी नमक समुत्री तर्ट पर पहुँचे और नमक बनाएं और नमक कानुन का उलंगन किया जो अंग्रेज सरकार ने में भाग ले पाए तो आई होप यह जो चीज है आप लोगों को समझ में आ गया होगा यह जो डांडी मार्च टॉपिक है एक्श्वेल नमक कानुन की विरूत्त था ठीक है तो चलिए एंसर कैसे लेखेंगे सवाल है डांडी यात्रा से आप क्या समझते हैं संचिप में ल भी कहा जाता है महत्मा गांधी द्वारा यहाँ पर डेट याद रखिएगा डेट हो जाएगा 12 मार्च 1930 में अंग्रेजों के नमक कानुन का विरूत करने के लिए किया गया एक महतुपून मार्च था दोस्तों मार्च का मतलब होता है एक आंदोलन था तो क्या था आप लो 1930 से कब से कब तक चला तो वो चला आपका 6 अपरेल 1930 ठीक है या सावरमती आस्रम से सुरू होकर डांडी नमक एक समुद्री तर्ट तक चला जिसमें लगवक्त 240 मिल तक उलोग चले थे इसका वो देश नमक पर ब्रिटिस सरकार का एक आधिकार को चुनोती देना था क्या हो लोगों के पास थे वो लोग मनमर जी हिसाब से दाम लेते थे तो वो जो नमक था साधरन आदमी जो नमक रोटी खाते थे नमक चावल खाते थे उनको लोग नमक भी नहीं खापा रहे थे इसलिए ये अंदलन सुरू किया गया था ठीक है और भरतियों सतंतरता संग्राम को एक नई उर्जा देना था यानि इससे लोगों को जोड़ना था दस तो नमक क्या होता है नमक एक्शुल आंदलन करने का मेन उद्देश से था कि महत्मा गांधी को बताना था कि हम लोग का जो बेसिक से बेसिक चीज़ है जो नमक है साधरन से साधरन चीज़ है उसके ने भाग तो नहीं ले पाया लेकिन उनका समर्थन किया जगा जगा पर ये तो बहात्मा गांधी ने साबरमती से स्टार्ट किया था डांडी तक लेकिन साउध में भी और जगा पर हुआ तामिलाणू में और भी नौर्थ पार्ट में भी नौर्थ पार्ट में तो नहीं ठीक ना इस अंदलन ने जन सामान्यों को जोडने और अंदलन की भवना को बढ़ाने में एक महतुपून भूमी का नीवाया यानि क्या हुआ जो राष्ट के लिए भवना होता है न राष्ट भकती और राष्ट भकती सभी में पैदा किया और सभी एक होकर यह सोचने लगे क क्यों नहीं अपने देश के लिए लड़ सकते हैं ठीक है डांडी यात्रा ने सत्रेगरह की सिद्धानतों को विश्व इस्तर पर वाख्यात किया और भारतिय सुतनता संग अंदोलन को एक नया अमोर दिया याड़ी इस टाइम से दोस्तो क्या हुआ अंग्रेज को भी जुग है जो हम लोग एक एक करके बाद में डिसकस करेंगे आई होप यह जो टॉपिक था आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों आज का जो सवाल रहेगा ठीक ना आज का सवाल रहेगा दांडी माच कब से स्टार्ट हुआ या आप लोगों को कमेंट में एंसर देना है आई होप आप लोगों देना होगा आपको क्लियर होगा दोन देना है होगा दोस्तों को है कर दोस्तों है